Good morning all of you. Welcome you all student in our Ascent online class. आज की हमारी क्लास है क्लास सेकंड के लिए और आज का हमारा सब्जेक्ट है हिंदी। तो बच्चों, आप अपनी हिंदी फर्स्ट की बुक निकालो जिसका नाम है नंदिनी। तो आज हम नंदिनी हिंदी पाठ्य पुस्तक का पहला पाठ पढ़ेंगे। जैसा कि बच्चों, हम सब जानते हैं कि अभी कोरोना महामारी है जो पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हुई है, तो हम स्कूल में आपको पढ़ाने में अभी सक्षम नहीं है, इसलिए हम फिर से एक बार ऑनलाइन क्लास के माध्यम से आपको पढ़ा रहे हैं। तो बच्चों, आप अपनी पढ़ाई पर पूरा पूरा ध्यान दें, क्योंकि कोरोना तो अपनी जगह चलता रहेगा, लेकिन आपकी पढ़ाई है जो चलनी चाहिए, उस पर कोई स्टॉप नहीं लगना चाहिए। तो आप घर पे रहें, सुरक्षित रहें और हमारी जो ऑनलाइन शिक्षा है उसके माध्यम से आप अपनी पढ़ाई पर पूरा ध्यान दें और डेली आप है जो वीडियोस देखें और होमवर्क अपनी नोटबुक में करें। ठीक है बच्चों, तो आज हम अपना पहला पाठ है जो शुरू करेंगे। पहले पाठ का क्या नाम है? naya sawera। बहुत ही अच्छी कविता है। देखिए बच्चों, शिक्षण संकेत। प्रस्तुत कविता में बताया गया है कि सुबह जब सूर्य उदय होता है तब उसकी सुंदरता देखते ही बनती है। पता ही है, जब सुबह जल्दी उठते हैं और सूरज को उदय होते हुए देखते हैं तो कितना ही मौसम सुहावना होता है, कितनी अच्छी सुंदरता देखने को मिलती है। सूर्य की जो किरणें हैं वो अंधकार को समाप्त करके और नए दिन की शुरुआत करती हैं, क्योंकि जब सूरज धीरे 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 निकलता है तो अंधेरा है जो धीरे धीरे क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है और सूर्य की किरणें हैं जो अंधकार को मिटा देती हैं, सबको नई खुशियां का संदेश देती हैं। और सूरज की किरणें हमको क्या शिक्षा देती हैं कि, कि जीवन में नई खुशियां आने वाली हैं। तो चलो बच्चों, हम अपनी आज की कविता naya sawera पढ़ते हैं। कोशिश करें आप भी मेरे साथ गुनगुनाने की। सूरज के आने से पहले लाली सी छा जाती है, पूरब दिशा में लाल गेंद की किरणें अंधकार मिटाती हैं। धीरे धीरे आ धरती पर जग रोशन कर जाती हैं, naya sawera अब है आया यह संदेश सुनाती हैं। तो इन कविता में कवि क्या कहना चाह रहे हैं? इस कविता में कवि ये बताना चाह रहे हैं कि जब सूरज आता है उससे पहले लाली सी छा जाती है, मतलब लाल रंग की है जो पूरी ऊपर है जो छा जाती है। सूरज जब निकलता है उससे पहले क्या हो जाता है? लाली सी छा जाती है। और पूर्व दिशा में लाल गेंद की, तो पता ही है सूरज कौन सी दिशा से उदय होता है? पूर्व दिशा में। तो पूर्व दिशा में है जो सूरज है जो लाल गेंद, क्योंकि पहले जब सूरज उदय होने लगता है तो थोड़ा लाल रंग का धीरे धीरे बाहर निकलता है। तो लाल गेंद, यहाँ पे लाल गेंद किसको बताया है? सूरज को। तो पूर्व दिशा में लाल गेंद की किरणें अंधकार मिटाती हैं। तो जो किरणें होती हैं वो पूरा क्या मिटा देती हैं? अंधकार। धीरे धीरे आ धरती पर, क्योंकि सूरज की किरणें एकदम तेजी से एकदम फटाक से नहीं आती हैं, वह धीरे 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 निकलती हैं और सारे संसार सारे संसार का अंधेरा है जो वो ख़त्म कर देती हैं। धीरे धीरे आ धरती पर जग रोशन कर जाती है। जग यानी संसार, दुनिया, तो पूरे संसार को वह रोशन कर जाती है। रोशन यानी एकदम उजाला, प्रकाश, एकदम अंधकार समाप्त हो जाता है। naya sawera अब है आया, यह संदेश सुनाती हैं। और वह जो सूरज की किरणें होती हैं वह हमको कौन सा संदेश सुनाती हैं कि अब उठ जाओ, अब naya sawera आ गया है, उठ जाओ, काम करो, अब naya sawera आ गया है और अब आपके जीवन में नई नई खुशियाँ आने वाली हैं। तो सूरज की किरणें हमको यह संदेश सुनाती हैं। सूरज की किरणें आ कहती खुशियाँ ले हम फिरती हैं। और फिर आगे सूरज की किरणें बोलती हैं कि हम क्या क्या सूरज की किरणें आके हमको कहती हैं कि हम हैं जो क्या करती हैं, खुशियाँ लेकर फिरती हैं। फिरती यानी घूमना, तो हम खुशियों को लेके घूमती हैं। सुबह सुबह जो उठ जाते हैं उनकी झोली भरती है। और फिर सूरज की किरणें बोलती हैं कि जो जल्दी सुबह उठते हैं हम उनकी झोली खुशियों से भर देती हैं, और जो लेट उठते हैं, बहुत ही ज़्यादा देर से उठते हैं, उनकी झोली हम खुशियों से नहीं भरती हैं। इसलिए हम हमको क्या करना चाहिए, सुबह जल्दी उठना चाहिए। और इसलिए सूरज की किरणें भी यही बोलती हैं कि हम खुशियाँ लेकर घूमती रहती हैं और जो सुबह जल्दी उठ जाता है हम वो खुशियाँ हैं जो उनकी झोली में डाल देती हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि जो सुबह जल्दी उठता है वह हमेशा खुश रहता है और उसकी झोली है जो खुशियों से भरी हुई रहती है। तो देखो बच्चों, आज का यह आपका पहला पाठ naya sawera है जो कविता है।
और इस कविता में कवि ये बताना चाह रहे हैं कि सूरज है जो आता है उसे पहले एकदम लाली सी छा जाती है और सूरज पूरब दिशा से उदय होता है, लाल गेंद की तरह बाहर आता है और उसकी जो किरणें होती हैं वो धीरे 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 आती हैं और सारे संसार के अंधकार को मिटा करके सारी दुनिया को एकदम जगमग रोशन, एकदम उजाला कर देती हैं। और फिर वो बोलती हैं कि हम हैं जो सूरज की किरणें बोल रही हैं कि हम खुशियाँ लेकर के पूरे संसार में घूमती रहती हैं और जो जल्दी उठ जाता है हम वो खुशियाँ उनकी झोली में भर देती हैं। तो आज का यह कविता है जो पूरी हो गई है। इतना एक पेपर एक पेपर का ही है जो ये आपके कविता है। तो आज आपको ये है घर पे भी इस कविता को बोलना है, सबको सुनाना है। दस बार, पंद्रह बार आपको यह कविता गुनगुनानी है और यह कविता आपको ओरल में सबको सुनानी है, अपनी मम्मी को, पापा को, दादा को, दादी को, बुआ को, जो भी घर में है उन सबको यह कविता आपको सुनानी है, ठीक है। और आज का आपका होमवर्क, तो होमवर्क में देखो बच्चों, आपको शब्दार्थ करने हैं। लाली लाल रंग, जग संसार दुनिया, अंधकार अंधेरा, संदेश संदेशा या खबर, धरती जमीन, फिरती घूमती। तो यह आपका शब्दार्थ है जो आपको सबसे पहले आपको अपनी कॉपी में क्या करना है, हिंदी की कॉपी लेनी है, नहीं डालनी है, अपनी क्लास डालनी है। आप कौन सी क्लास में आ गए हो, सेकेंड, और उसमें फिर फर्स्ट चैप्टर का नाम डालना है, naya sawera, और फिर आपको शब्दार्थ लिखने हैं। और ये मौखिक, ये कुछ, ये मौखिक नहीं करना है, ये भी नहीं करना है। एक बार अपन इसको पढ़ लेते हैं। उदय, अंधकार, खुशियाँ, सूरज, संदेश, किरणें, रोशन, धरती, सवेरा, पूरब। तो ये कुछ शब्द हैं जो मौखिक आपको बोलने हैं। पढ़ो और बोलो। नीचे दिए गए प्रश्नों के मौखिक उत्तर दीजिए। किसके आने पर लाली छा जाती है? सूरज की किरणें। किरणें क्या करती हैं? किरणें संसार को रोशन कर देती हैं। जग को कौन रोशन करता है? जग को किरणें रोशन करती हैं। किसकी झोली भरती है? जो सुबह जल्दी उठ जाता है उनकी झोली खुशियों से भर जाती है। तो ये आपको नहीं करना, ये सिर्फ मौखिक है। आपको ये वाले क्वेश्चन आंसर करने हैं, ठीक है। सही विकल्प पर सही का निशान लगाओ। सूरज के आने से पहले छा जाती है क्या? लाली। तो फर्स्ट वाला ऑप्शन सही है। किरणें मिटाती हैं, क्या मिटाती हैं? अंधकार। तो सेकंड वाला ऑप्शन सही है। सूरज की किरणें लेकर फिरती हैं, क्या लेकर फिरती हैं? खुशियाँ। तो सेकंड वाला ऑप्शन सही है। सूरज की किरणें धरती पर आती हैं, कैसे आती हैं? एकदम फटाक से आती है या जोर से चिल्लाती हुई आती है या धीरे धीरे आती है? तो धीरे धीरे आती हैं, तो फर्स्ट वाला ऑप्शन सही है। तो एक तो शब्दार्थ करने हैं और ये आपको सही विकल्प वाला करना है, ठीक है बच्चों।
और क्वेश्चन नंबर सेकंड भी आपको करना है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। किरणें धीरे धीरे धरती पर आकर किसे रोशन करती हैं? किसे करती हैं? संसार को। तो आपको लिखना है संसार को रोशन करती हैं, है ना। फिर है, सुबह सुबह खुशियाँ लेकर कौन फिरती हैं? सूरज की किरणें। इसका क्या आंसर होगा? सूरज की किरणें। सुबह सुबह उठने वालों की झोली किस प्रकार भरती भर जाती हैं? खुशियों से भर जाती हैं। किससे भर जाती हैं? खुशियों से, क्योंकि जो सुबह जल्दी उठते हैं उनकी ही झोली खुशियों से भरती हैं। ठीक है, तो आपको ये वाला काम करना। और फिर तीसरा, कविता की पंक्तियाँ पूरी कीजिए। सूरज के आने से पहले लाली सी छा जाती हैं, पूर्व दिशा में लाल गेंद की किरणें अंधकार मिटाती हैं। ठीक है बच्चों, तो आज का आपका ये होमवर्क है और ये दोनों भी करने हैं, भाषा और व्याकरण के, ये भी आपको अपनी इस बुक में ही करना है, कॉपी में, जिसमें ये करोगे फर्स्ट वाले उसी में आपको ये करने के बाद में इसको भी करना है। किरण किरणें, रात रातें, दरवाजा दरवाजे, तो ये क्या है? बहुवचन, एक वचन बहुवचन। बस्ता बस्ते, लड़का लड़के, मुर्गा मुर्गे। विलोम शब्द लिखिए, आना जाना, अंधकार उजाला, नया पुराना, पूरब पश्चिम, धरती आकाश, सुबह शाम। तो आज का आपका ये पूरा होमवर्क है, ये आपको अपनी नोटबुक में करना है। ठीक है बच्चों, thank you.